नमस्कार, Raaggiri में आपका स्वागत है। आज जिस कलाकार से हम आपकी मुलाकात कराने जा रहे हैं उनके बारे में खास बात यह है कि आप रियलिटी शोज की बात करें, आप फोक संगीत की बात करें, सूफी संगीत की बात करें या गजलों की बात करें, हर जगह है उनका समान अधिकार। और मैं बेहद विनम्रता से आमंत्रित कर रहा हूं बेहद गुनी, बेहद युवा mirande shah को।
Thank you so much.
Mirande, हम अपने इंटरव्यू की शुरुआत हमेशा से एक रवायत रही है कि किसी भक्ति संगीत की रचना से शुरू करते हैं और उसके बाद कलाकार से बातचीत करते हैं, उसकी जिंदगी को समझते हैं, उसके सफर को जानते हैं। तो आपसे भी यही गुजारिश होगी कि पहले कोई भजन और उसके बाद बातचीत।
Ji of course, पहले शुरुआत भजन से ही करेंगे रिवायत के हिसाब से। ये भजन जो मैं आपको सुनाने जा रही हूँ ये मैंने अपने गुरु श्रीमती कौशिकी चक्रवर्ती जी से सीखा है। बहुत प्यारा लगता है मुझे ये हमारो प्रणाम। बांके बिहारी को हमारो प्रणाम, बांके बिहारी को हमारो प्रणाम, बांके बिहारी को, बांके बिहारी को हमारो प्रणाम, हमारो प्रणाम। मोर मुकुट माथे तिलक विराजे, मोर मुकुट माथे तिलक विराजे, कुंडल अलका कारी को, अधर मधुर पर बंसी बजावे, रीझ रिझावे राधा प्यारी को, यहाँ छवि देखन मगन भई मीरा, यहाँ छवि देखन मगन भई मीरा मोहन गिरिवर धारी को हमारो प्रणाम, हमारो प्रणाम बांके बिहारी को, हमारो प्रणाम।
mirande, सबसे पहले तो यही जानना चाहेंगे कि जब कोई इस तरह से कॉम्प्लीमेंट करता है कि आ, आप सूफी हो, आ, उसके अलावा भजन हो, उसके अलावा गज़लें हो, उसके अलावा फोक हो, रियलिटी शोज हो, ये जो एक एक वर्सेटाइल सिंगर की जो इमेज बन रही है आपकी बहुत आ, मजबूती से, प्रोमिनेंटली, इस पर जो आपको लोग आ, जब आपकी तारीफ करते हैं, वाहवाही करते हैं, तो कैसा फील होता है अंदर से? और अच्छा ही लगता होगा, जाहिर सी बात है, लेकिन क्या जिम्मेदारी बढ़ती है?
जी ऑफ कोर्स शिवेंद्र जी, जिम्मेदारी तो है, क्योंकि चाहे वो ठुमरी, दादरा, कजरी, चैती, फोक, गज़लें, सूफी, आ, कोई भी प्रकार का म्यूज़िक हो, these are all different kinds of Hindustani musical genres, but हर एक का एक अलग न्यूआंस है, हर एक का एक अलग वॉइस थ्रो है, हर एक की इम्प्रोवाइजेशन स्टाइल अलग है, छोटी छोटी इंट्रिकसीज, ऑर्नामेंटेशंस अलग हैं। तो I think ये सारी चीज़ें समझ के गाना बहुत ज़रूरी है if you really want to justify that particular genre that you are singing. और रिस्पॉन्सिबिलिटी uh, के साथ साथ एक चाह भी है कि uh, हर एक प्रकार का हिंदुस्तानी संगीत गाना है मुझे। और so yeah it's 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 definitely responsibility and the will.
Mirande, आपके बचपन में चलते हैं और शुरुआत करते हैं आपके गुरुओं से। तो आ, दो चीजें मैंने पाई हैं हमेशा जब किसी कलाकार के आ, सफर को जानने की कोशिश की है कि एक तो वो शुरुआती गुरु होते हैं जो बेसिक चीजें सिखाते हैं और आपके आ, आपके अंदर एक संयम पैदा करते हैं, एक संस्कार पैदा करते हैं, और फिर कलाकार आ, उसके बाद की शिक्षा के लिए और आगे जाता है। तो आपके जो शुरुआती गुरु रहे, आपके संगीत सफर के जो शुरुआती गुरु रहे, चाहे वो नयन जी हों, चाहे वो अनिकेत जी हों, उनके बारे में थोड़ा बताइए।
जी डेफिनेटली मेरे शुरुआती गुरु श्री नयन पंचाल और श्री अनिकेत खांडेकर, दोनों से ही मैं बहुत you know प्यार करती हूँ, बहुत जुड़ी हुई हूँ। एंड uh, एक होता ना, जैसे एज you rightly said कि उन्होंने मेरा फाउंडेशन बनाया है। uh, मैं कुछ नहीं जानती थी इंडियन क्लासिकल म्यूज़िक के बारे में, and they were the ones who who showed me the light as to what is Indian classical music, कैसे गाया जाता है, क्या होता है उसमें, uh, तो राग क्या है, uh, रागदारी क्या है, ये सब समझ uh, मेरी जो foundations, my basics were given by them. और uh, You know, I I am so blessed कि both of them were extremely patient with me as uh, teachers and gurus. And मैंने uh, काफ़ी बार, मैं झूठ नहीं बोलूँगी, uh, नयन uh, सर से तो you know थोड़ा सा you know I have really tested his patience because मैं तब स्विमिंग करती थी, I was national level swimmer, तो बहुत रिगरस रूटीन रहता था मेरा तब, और music class was more like a extra activity you know, तो ऐसा लगता था कि म्यूज़िक क्लास को जल्दी से ख़त्म करके स्विमिंग के लिए भाग जाऊँ। So he was extremely extremely patient with me. I was of course very young back then, and उसके बाद तो उनका बड़प्पन ये है कि एक समय के बाद उन्होंने ही मुझे श्री अनिकेत खांडेकर जी के पास भेजा, ये कह के कि अब तुम्हें थोड़ा सा एडवांस लेवल का म्यूज़िक सीखने की ज़रूरत है। So he was the one who guided me to move forward, and Aniket sir से मैंने uh, मेरा विशारद म्यूज़िक uh, का डिग्री लिया और मतलब मैंने विशारद कंप्लीट किया उनके साथ।
अच्छा, आपने गंधर्व महाविद्यालय से भी आ, शिक्षा ली है, तो इसका मकसद क्या था? दो चीजें हो सकती हैं। एक तो ये लगा हो कि अगर आ, संगीत में हमें प्रोफेशनल करियर बनाना है तो कुछ डिग्री की जरूरत है, डिग्री शब्द मेरे ख्याल से बहुत जरूरी है यहाँ पर, और या फिर आपको लगा कि नहीं, आ, गंधर्व महाविद्यालय से जुड़कर आपको नया कुछ जानने को मिलेगा, नया कुछ सीखने को मिलेगा, क्या सोच थी उसके पीछे की?
गंधर्व महाविद्यालय से जुड़ने का मकसद मेरा एक्चुअली डिग्री कभी नहीं था। मुझे my mother is संगीत विशारद, तो उन्होंने जब ये uh, सीखा था uh, परंपरागत म्यूज़िक, तो उन्होंने मुझे बताया था कि ये म्यूज़िक सीखने से, ये एग्ज़ाम्स देने से you will learn a lot about you know the theory of music, और uh, राग की पकड़ क्या है, राग का गायन समय क्या है, राग का uh, वादी संवादी स्वर क्या है। तो ये सारे जो ये सारी जो चीज़ें हैं जो you know theory में आती है, म्यूज़िक थियोरी में आती, IndianClassicalMusic theory में आती है, वो आपको इन एग्ज़ाम्स को देने से ज़्यादा समझ में आएगा, सीखने को मिलेगा, एक प्रॉपर सिलेबस होगा जो कि आपको पढ़ना पड़ेगा। So I think that was more of intention to to go in a very systematic manner of learning rather than getting the degree and you know for for a purpose of job in the future. मतलब वो कभी मेरा इंटेंशन नहीं था और अभी भी नहीं है, because I think I I enjoy performing, I enjoy singing on stage more. So uh, yeah.
ये वीडियो आपको कैसी लगी हमें जरूर बताएं। इस वीडियो के कमेंट बॉक्स में जाएं और अपनी राय रखें। इसके अलावा Raaggiri को सब्सक्राइब करें और बेल नोटिफिकेशन जरूर प्रेस करें, जिससे जब भी हम कोई नया वीडियो लेकर आएंगे आपके पास जानकारी यानी नोटिफिकेशन पहुंच जाएगा।
आप वक्त हो तो तुरंत देखें, नहीं तो बाद में भी इस वीडियो को देख सकते हैं। हम आपको बता दें कि Raaggiri भारतीय शास्त्रीय संगीत के बारे में जागरूकता फैलाने का एक मंच है जो एक रजिस्टर्ड ट्रस्ट है और दो हज़ार चौदह से हम छोटे बच्चों के लिए खास तौर पर ये मुहिम चला रहे हैं, जिसका टाइटल है सुनेंगे तभी तो सीखेंगे।